और उसकी 26 मियाइत जहां पर सबकार से लिखा है तब येश्यू ने अपनी माता और उस चेले को जिससे वे प्रेम रखता था पास खड़े देखा तब उस अपनी माता से कहा हे नारी देख ये तेरा पुत्र है तब उसने चेले से कहा ये है तेरी माता है और उसी समय से वेह चेला उसे अपने घर ले गया प्रेज अलाट रात नमें अपने सर हो चुकाएं और दूआ मागया खड़ावन मेरी बुद्धी मेरी ज्यान मेरी समझ मेरी योगताओं को शून ने कर पिता होने देबाप कि मैं पात्र मात्र ठहरू खड़ावन ये तेरा वचन है खड़ावन जो तेरे मुख्से निकला है मैं ज़्योग नहीं ठेरता खड़ावन के समझू या खड़ावन पैर मनें करूँ लेकिन हैं अज की संग्देया खड़ावन जबकि तुजे एभाया कि तुछ मनुश्य खुदावन तेरे मुख से निकले हुए वचन को बो है खुदावन तेरे आत्मा मिरू पर ठहर है खुदावन मिरू मुख से इस पल से जो निकले पिता वो तेरा वचन हो बाप मैं पात्र मात्र ठहर हो और खुदावन तेरी बड़ी महेमा तर जलाल इस अस्तान पर जाहिर हो निश्यू के नाम से आमीन मैं तो येश्यमसी के साथ येश्यमसी की माता जो है एक मात्र महिला है जो उसके सब रिष्टों में उसके जनम से पहले से लेकर उसके मृत्यू तक ठैरी सबसे लंबा रिष्टा जो इस अंसार में येश्यमसी का गुदरा वो किसके साथ गुदरा उसकी मा के साथ क्योंकि उसके पैदा होने से पहले फरिष्टों ने भविश्यमानी जब येश्यू उसके गर में पढ़ने वाला था उस समय की येश्यमसी डील डॉल में पढ़ता चला गया उसकी मा मरियम उसके साथ बढ़ती चली गई यूस्फ गुदर गया लेकिन मा मरियम ठैरी रही उसके भाई बेहनों से भी येश्यमसी की बहुत नहीं बनी क्योंकि येश्य मसी जो बातें करता था उसके भाई बहन उसे समझ नहीं पाते थे क्योंकि कहीं तक येश्य मसी के स्वरगा रोहन तक जो है या पुरूथान तक जो है येश्य मसी के खुद के भाई बहन भी उसे समझ नहीं पाते है का रहे हुए अलग बात है कि उसके बाद उनको समझ में आ जा हुए तो ये श्मसी उस महान पीड़ा में है उस तकलीफ में है उस परिशानी में है अगर मैं और आप खुदावन के कलाम को देखेंगे तो हम लेका ये श्मसी जब बारवश की आयू में था और वो जो मंदर मे उस यूसुफ को नहीं मिला तो वो क्या हो गये बेच हैन हो गये और वो उसे ड्दूदे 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 मंदर तक पहुँच गये और ये श्मसी के सामने वो अपनी वेथा कहती है मर्यम वो कहती है अरे तु कहां चला जाता है तुझे लगता नहीं हम कितने परिशान हैं कितने बेचहन हो गई हम कितने तड़ब गए कि तु हमारी आख के सामने न ठेरा मेरी दो इसे जाहिर होता है कि मरियम ये शमसी को कितनी महपत करती है मेरी दो मरियम मा है और उस मा के सामने उसके बेटे को मारा जाए, पीटा जाए, उसके हातों पे कीले ठोंकी जाए, उसके सर की उपर काटों का ताज ठेराया जाए, उस मा के सामने उसका अपमान किया जाए, वो मा जो जानती है कि एशू निर्दोश है और नेश कलंक है, मैं तो एक बार को मावाप कब सबर कर ले ठीक है अपनी गलती का गुना धिल आया लेकिन वो जानती है कि ये सारे जगत के लिए आया है क्योंकि उसे फरिष्टों की वाणी याद है कि फरिष्टों ने क्या का तू इसका नाम येशु रखना क्योंकि अपने लोगों का उनके पापों से उद्धार करेंगा अगर ये मरियम न जानती होती कि ये शु परमेश्वर का पुतर है तो काना गलील में भी येश मसी से कभी न कहती अपनी परशानी अपनी व्यता और अगर उसको विश्वाश नहोता कि ये अधुद्ष मतकार करने वाला है तो वो सिवकों से कभी न कहती कि जैसा ये कहे वैसा करते जाना है मैं तो इसका मतलब मा मरियम जानती है कि ये निर्दोश है उसके बाद भी उसका बेटा उसकी आँख के सामने पिली थे परिशान है दुखी है मैं तो इश्व मसी कलवरी क्रूस पर लटके हुए है और वहां से मा मरियम से कहते हैं क्या कहते हैं हे नारी मैं तो निशित और वहां कई बार लोग अपने अपने फिलोसफी का स्कॉलर्स की है इस नारी वर्ड के उपर कि नारी ये श्मसी ने क्यों का मैं तो खुदा इकलाम लिका है परमेश्वन ने जा आदम हववा को बनाया तो उसने उन्हें क्या कहकर पुकारा नर और नारी मैं तो एक वो नारी थी जिसकी वज़े से संसार के अंदर गुना हुआ एक वो नारी थी जिस संसार जिसकी वज़े से संसार का रिष्टा परमेश्वर के साथ या मनुश्य का रिष्टा परमेश्वर के साथ यह प्रत्वी का रिष्टा परमेश्वर के साथ तूटा क्योंकि हर एक चीश श्रापित हो गई वह उनारी की वज़ए से खुदा इकलाम इलिका है कि आदम और रभा दोनों श्रापित हुए दोनों को श्राप मेले और मातरूं दोनों को इनाइ खुदाई किलाव में लिखा है उनकी वज़े से खुदावन ने क्या का खुदा ने कहा तुमारे कारण ये प्रत्वी भी श्रापित है अभी ये तुमारे लिए उट घटारे हो गाया करेगी इसका मतलब परमेश्वर ने क्रियेशन को भी श्रापित ठेरा दिया मैं ही दो परमेश्वर आज की संदिया मुस्वर आपसे कहता है देखो एक नारी की वज़े से तुमारा समन्द परमेश्वर के साथ टूटा लेकिन एक और नारी जिसकी बविश्यमानी परमेश्वर ने उसी दोरान तीसरे अद्दारी में उत्पत्ति के कर दी थी जब उसने सर्व को श्राब दिया तो क्या कहा मैं तेरे और इस इस्तरी के वंश के पीछ में बैरुत्पन करूँगा और इस इस्तरी का वंश जो है वो तेरे सर को कुछल देगा तो उसकी एड़ी को डशा करेगा मैं ही तो अगर ये श्मसी कहता है माता तो वहाँ पर मरियम जो है वो क्या हो जाती एक मातरी ये श्मसी की माता या उसकी भूमिका जो है वो सिमिट के रह जाती नारी का मतलब जैसे हम कहते हुवा जो है वो आदी माता है तमाम मानव जोनी की माता लेकिन वो माता जो है वो अपनी जुमेदारियां उठाने में विफल हो गई और इस संसार के लिए गुनहा में पढ़ने का सबब बनी येश्य मसी कहते हैं कि ये भी एक माता है ये भी एक नारी है जिसकी वज़े से फिर से परमिश्वर का मन शजौनी से और क्रियेशन से मिलाप हुआ है बई तो निशित तोर पे येश्य मसी ने इस वाणी को कहने से पहले तीन तरह की community को जो है तीन तरह के समुदायों को जो है वो संबोधित किया है पहला समुदाय कौन सा था पहला समुदाय वो था जो येशु को सताते थे वो डाकू, शिपाही, सरदार, येशु मसी उन से बात कर रहे हैं उन्हें अवसर दे रहे हैं कि भला ही तुम मुझे सता रहे हो, तुम मेरे शत्रू हो या तुम मुझे अपना शत्रू समझते हो लेकिन उसके बाद भी मैं अपने पिता से तुमारे लिए शमा मांगता हूँ कि तुम मन पिराओ दूसरा समुदाए, एक पहला समुदाए, येशु मसी के शत्रू, दूसरा समुदाए क्या था, डाकू अर्थाद गुनेगार, दूसरा समुदाए था, गुनेगारों का, कि जहां पर वो गुनेगारों से बात कर रहा है, कि अगर तुम तौबा करोगे, तुमने विश्व मसी किस से बात कर रहा है ये तीसरा कलमा जो है यहां पर ये शुमसी विश्वाशी मंडली से बात कर रहा है यहां पर खुदाई कलाम में लिखा है अगर मैं और आप देखें इस तीसरे कलमे को ना तो मती ने लिखा है ना मरकुस ने लिखा है ना लूका ने लिखा है ये मात एक कूस पर चड़ाया गया तो ना येश्मसी का कोई चेला महाँ था सिर्फ एक चेला था वो कौन सा था यहुन्ना जिसे वो प्रेम करता है और वो इसे प्रेम क्यों करता है तुकि वो तुकि वो उसके महान दुख में उसके साथ खड़ा है महीं तो खड़ावन येश्मसी चाहते हैं कि दुनिया जाने ले कि एक स्त्री के मार्फत इस संसार के अंदर गुना आया और दूसरी स्त्री के कारण इस संसार के अंदर नजात आई है बेज अलाट महीं तो इसी लिए वो जो है अपनी माता को नारी कहके समोधित करते हैं कि ये मातर इस पर मेरा कॉपी राइट नहीं है इसके उपर सारी दुनिया का जो कोई मुझ पर विश्वाश करेगा उसका सबका इसके उपर कॉपी राइट है हर एक व्यक्ति जो मुझ पर विश्वाश करता है कि मैं उसके गुनाओं के लिए मारा गया, गारा गया, दफनाया गया और उसके गुनाओं के लिए तीसे दिन मुर्द में से जी उठा हरे के लिए इस नारी के गर्व को चुना गया कि जो कोई विश्वाश करे इस नारी के गर्व से जन्मी होई संतान पर वो नजात पाए महीदो निश्चित और पाए एक और सबब है महीदो अगर येश्मसी जानते थे उस समय येश्मसी जानते थे कि ये सारी के सारे जो है ये मेरे प्राणों के प्यासे है इन सब के लिए कही ने कही मैं बहुत बड़ा शत्रू हूँ महीदो कई बार गया होता अभी देखा आपने कई जगे चल रहा है कि अगर एक ने कुना किया है एक ने अपराद किया है तो भीड क्या करती है यह लोग क्या करते है उसके घर का जो मिल जाया उसकी घर में तोड़ फूड कर देंगे आज कल तो बिल्डोजर बावा भी चल ले, बिल्डोजर बावा चल जाएंगे, उसके साथ जुले हुए जितने भी लोग हैं कहीं न कहीं उनका अहित होगा, यह शुमसी जानते हैं कि कहीं ऐसा नहों कि इस भीड का क्रोध या इन सिपाईयों का क्रोध या इन सरदारों का क् साथ में उसका चाबक मेरी माता की उपर भी चल जाए इसलिए वो अपना personal relation जो है वो वहाँ publicly जो है वो से शो नहीं करना चाहते है इसलिए भी एश मसी ने क्या का खुदाई कराम में का है तुर्रंट मर्यम और यहुना वहाँ से चले गए बाकी के शब्दों को सुनने का या यह श मसी के मरने का यह श मसी के लोट का को लेने का किसी का भी इंतजार उन्होंने नहीं किया है में तो एक reason यह भी possible है कि यह श मसी ने मर्यम को माता कहकर नहीं पुकारा मर्यम को नारी कहकर पुकारा है महीदो डेफिनेटली मसी एशू अनुगरेकारी है महीदो उस पीडा में भी उस कस्ट में भी उस परशानी में भी महीदो वो अपने संसारिक रिष्टी को नहीं त्यागा है महीदो भलाई उस कलवरी के क्रूस पर चड़ने के बाद उसके लिए सारा जगत एक समान है तमाम मानव जोनी के लिए वो उस कलवरी के क्रूस पर चड़ा है लेकिन वहाँ पर भी उसने एक बुदुर्ग की जुम्मेदारी को निभाया है महीदो आज बच्चे जो हैं सक्षम होने के बाद भी अपने मावाब की जुम्मेदारी नहीं उठाते है जबकि पांच माव कुम क्या कहता है निर्गमन बीश में कि अपने माता पिता का आधर करना लेकि महीदो निशित तोर पे वो मावाब जो जिन्दगी बर उनके लिए महनत करते हैं वो मावाब जो जिन्दगी बर उनके लिए त्याग करते हैं वो मावाब जो जिन्दगी बर उनके लिए या उनके बविश्य को बनाने के लिए बहुत सारे कॉम्प्रोमाइजिस करते हैं लेकिन जब बच्चे सुखाल में होते हैं अच्छे पैसे वाले होते हैं सब कुछ उनकी लाइफ अच्छी चल लए होती है उसके बाद भी उनके पास अपने मावाब की चिंता करने का समय नहीं है उसके बाद भी उनके पास अपनी माँ या अपने पिता से बात करने का समय नहीं है बच्चे संसारी खो गए ये शुमसी ऐसे बच्चों को इस कलाम के मारफत ये प्रेणा देना चाहते है कि जब मैं अपनी इतनी पीडा में हूँ इतनी तकलीफ में हूँ इतने संकट में हूँ इतनी कमजोरी के आलम में हूँ उसके बाद भी मेरे जहन में मेरी मा का ख्याल है उसके बाद भी मेरे जहन के अंदर अपनी माता की परती जम्मेदारी उठाने का ख्याल है खुदावन ने तुमें सब कुछ दिया है उसके बाद भी तुम अपने मावाब का ख्याल नहीं रख पाते हो महीदों निशित तोर पे ये शुमसी इस कलाम के मारफत तमाम मानव जौनी को अपने माता पता का आधर करने के लिए प्रिरिद करते है अपने माता पता की जुम्मेदारी उठाने के लिए प्रिरिद करते है मेही तो येश्मसी एक और बहमूलने बात इस कलाम के मार्फत मुस्ते और आप तक पहुचाते हैं वो क्या कहते हैं कि परमेश्वर उन्हें जुम्मेदारी देगा जो अविलेबिल होगा मेही तो अगर वहाँ पर येश्मसी के परिय चेले यहुना के अलावा कोई और अगर चेला पाया जाता अगर यहुना नहोता तो क्या येश्मसी उसे वो जुम्मेदारी न देता उसे भी देता निश्य तोर पर येश्मसी मेरी आपकी जिंदगी को मेरी आपकी मन को मेरी आपकी विचारों को मेरी आपकी सोच को मेरी आपकी भावनाव को जानने वाला और देखने वाला पर मेरी आप इस पीडा के समय में भी मेरे साथ खड़ा है उसने देखा कि यहुन्ना मेरे लिए अविलेबिल है उस बड़ी जुम्मेदारी को उठाने के लिए मेरी दो निशित और भागी के चेले जो गया रहे थे या दसी बचे थे उन सब ने कहीं न कहीं ये शुमसी के साथ उतना ही समय बिताया जितना की यहुन्ना ने बिताया लेकिन जब ये शुमसी का खराब समय आया जब परसितियां बदली महीदों पहले तो सब क्या कर रहते जब दी के दोनों पुत्र लड़े जारे क्या लड़े जारे कि प्रभू प्रभू जब तु अपने राज्य में आए तो हमारी सुधी लेना एक को दाए बठलना एक को बाए बठलना येश् Vermasih के छेले पूछने प्रभू, जब तु अपने राज्य में आएगा, तो तेरे राज्य में कौन बड़ा होगा, मिद उस समय उने उने क्या लग रहा है, उस समय उने लग रहा है कि येश्मसी के पास आकर लाब है, येश्मसी रोमी समराज्य को पलड देगा, अब येशु मसीही राजा बनेगा अब येशु मसीही यहां पर राज करेगा और जब येशु का राजी आएगा तो हम सब को पद मिलना पक्का है हम सब को अधिकार मिलना पक्का है हम सब को अथौरिटी मिली पक्की है लेकिन जब उन्होंने देखा कि येशु मसीतो खुद रोम इस हमराज्य और यहुदियों के द्वारा मारा जा रहा है अब इसका विशम समय आ गया है अब यह कोई चमतकार नहीं कर सकता और नहीं यह कोई चमतकार कर रहा है अब इसका साथ देने का क्या फाइदा अब इसके साथ खड़े होने का क्या फाइदा मेरी दो कहीं न कहीं बाकी चेलों की जो रिलेशन्शिप थी ये श्मसी के साथ वो फाइदे के साथ जुड़ी थी महीदों अक्सर मेरे आपके जीवन की भी बड़ी परजानी है परजानी क्या है जब तक मेरे आपके जिन्दगी में मेरे आपके परवार में मेरे आपके शरीरों में मेरे और आपके अपनों की जिन्दगी में सब सुकून से चलता है तब तक तम्हे और आप भजले भजले येशु नाम जय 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 येशु जय जय ज aur आप परजानी के ऐल में पढ़ते हैं या जयसे ही मुझे और आपको लगता है कि अब येशु मेरी आपकी प्रात्नाओं को नहीं शुनना है अब येशु चमतकार नहीं कर रहा है अब येशु मुझे रोजगार नहीं दे रहा है अब येशु मेरे बच्चों को चंगा नहीं कर रहा है अब येशु मेरे घर के अंदर संसारिक आशिशे नहीं दे रहा है तुरंट में और आप अपना मार्ग बदल देते हैं अपना गोल बदल देते हैं और कहीं और से आशीशें खोजने की दोड़ में दोड़ने लगते हैं जब मेरा और आपका स्वार्थ पूरा नहीं होता मैं और आप येश्यू को छोड़ देते हैं मही तो ऐसा नहीं है में औराप अपना धरम बदल लेते धरम नहीं बदलते लेकिन विश्वाश बदल देते में और आप बुरानीमन बहुत स़से हैं में और आप ओजा टोना, टोटका में और आप बाबा में और आप पीर, फकीर स़च्भता रहा हूँ में और आप या संसारिक बैंक बैलेंज, संसारिक डॉक्टर, संसारिक रिष्टे किसी को भी किसी और पर विश्वाश करना प्रारम कर देते हैं मेरा आपका भरूसा बदल जाता है लेकिन इस्शित तोर पर खुदाई कलाम में लिखा है वो ने खाए जो अंत तक विश्वाश योग्य रहेगा वो स्वर्ग राज का वारिश होगा येश्य मसी का वो चेला अंत तक विश्वाश योग्य पाया गया है और उसने निस्वार्थ अब उसका कोई स्वार्थ तो नहीं है यहुन्ना का अब येश्य मसी की बात मानकर उसे कुछ मिलने वाला तो नहीं है लेकिन उसने निस्वार्थ जो है वो येश्य की उस आग्या को मानता है महीदो निश्य तोर पर अदबुत बात यहां पर देखने पर मिलती है कि येश्य मसी बहला ही कलवरी के क्रूस पर लटका हुआ है बहला ही वो लहुलोहान है बहला ही वो मरने वाला है संसारिक तोर पर बहला ही वो सताया गया है लेकिन वहाँ पर भी येश्य मसी कैसे बात कर रहा है authority के साथ ये शुमसी request नहीं कर रहा है हुना से कि भाई प्लीज अगर हो सके तो ऐसा कर देना भाई अगर प्लीज हो सके तो मेरी मा का धियान लगना हम जब मरते हैं अक्सर पिच्छर में देगा है ना जब आदी मर रहा होता हीरो ये तो अगर वो अपनी बेटी का ख्याल लखने के लिए कहता है या किसी अपनी पत्नी का ख्याल लखने के लिए कहता है तो वो क्या कहता है भाई एक request है मेरी मैं तो जा रहा हूँ तुम क्या करना भाई मेरी बेटी का ध्यान लखना मेरी बच्चों का ध्यान लखना लेगन ये शुमसी उस कलिवरी के क्रूस पर लड़का हुआ भी अपने अधिकार का इस्तमाल करता है निश्यत और बजान लेना ये शु को अपने अधिकारों का इस्तमाल करना आता है ये शु जानता है कि मैं स्पत्थिवी का अधिकारी हू खुदाई कराम में लखा है वह ने खाए येशु जा मंदिर में फरीसिय सुदूकियों से बहस करता था तब भी वो बालक ही था लोग अचम्मा करते थे कि ये बालक कैसे बड़े बड़े शास्त्रियों फरीसियों के साथ क्या कर रहा है अधिकार के साथ बातें कर रहा है मैं तो मेरा आपका येशु ही इस प्रत्वी का अधिकारी है इस बात को जिंदगी में याद रखना मैं तो इसलिए येशु के लिए और परमेश्वर के लिए निरंतर अवेलिबिल दहना जब भी खुदावन की गवाही देने का विसर मिले जब भी खुदावन की खिदमत करने का विसर मिले जब भी परमेश्वर के वजन को बोने का विसर मिले या किसी भी इस तर के साथ येशु की सेवा करने का विसर मिले उसे कभी छोड़ना नहीं जो यिशु के लिए अवेलेवल होगा यिशु उसे ही जुम्मेदारी देता इसलिए खुदा इकलामे लखा है ना खुदा इकलामे लखा है, यदि तुम चुप रहोगे कोई बरजानी नहीं तुम चुप रहो, तुम गवाई मत दो तुम मेरी महिमा मत करो तुम मेरे स्तूती मत करो मैं तो पत्थरों से भी अपनी महिमा ले लूँगा अगर मेरे लिए पत्थर है विले विल है उनसे भी महिमा ले लूँगा मैं तो येश मसी कौन से पत्थरों की बात करता है मैं तो येश्य मसी उन अन जातियों के हिर्दियों की बात करता है कि येश्य मसी कहता है तुम भले ही मुझे जानते हो बूजते हो कोई बात नहीं अगर तुम मेरी महिमा नहीं करोगे बलाई तुमने पुराने साही है तुमने बब्तिस्मा लिया है तुमने सारे काम की है लेकिन अगर तुम मेरे मारग में खरे नहीं उतरोगे तो मैं अन्य जातियों को तियार कर दूँगा जो आज पत्थर के समान है जिनके हिर्दे पत्थर के समाने जो नहीं जानते कि ये शू कौन है मैं उन्हें थियार कर दूँगा और निशित और बजान लेना मैं तो आज मैं और आप अगर संसार को उठा के देखें अपने भारत देश को ही उठा के देखें तो hidden Christians की गिंती बहुत जादा है मैं खुद भी नहीं सोच पाता था जब निकलता हूँ तब मुझे बता पड़ता है कि गाओं गाओं में कहां कहां मसी बैठे हैं और वो लोग मसी के लिए कितने सताई जाते हैं उसके बाद भी मसी के साथ कितने विश्वाश योग के हैं मैं और आप सोच भी नहीं सकते है मैं तो वो लोग जिने हिंदी बोलने पड़नी नहीं आती वो लोग जो बहुत एजुकेटेड नहीं है वो दूसरों के लिए प्राथनाएं कर रहे हैं और खुदावन उनकी प्राथनाओं को सुन आए और उनकी प्राथनाएं जो हैं वो सुनकर परमेश्वर उनकी प्राथनाओं का उत्तर दे रहा है बड़ी-बड़ी गवाहियं हो रही है मैं तो ऐसे लोग जो निशित तोरपे बहुत अच्छी इंगलिश नहीं बोल सकते लेकिन ऐसे लोग प्रचार कर रहे है और उनके प्रचार के प्रभाव वो पढ़ रहे है कि जिन्दगियां बदल नहीं है मैं तो येश्व को तो इस संसार के कौने कौने तक सुस्मा चार प्रचार फैलाना ही है तो कि येशू ने काई जब तक कि संसार का एक के घुटना मेरे सामने न जुकेगा, मेरा आना न होगा संसार का घुटना जुकने का मतलब जब तक एक कान ये सुनना लेगा कि येशू ही मार गए है, येशू ही सकते है, येशू ही जीवन है तब तक येशु इस संसार में नहीं आएगा इसलिए येशु को अपना काम फैला नहीं है जो एविलेविल होगा येशु उसे इस्तमाल करेगा जो खुदावन के लिए एक स्टेप आगे बढ़ाएगा जो खुदावन की गवाही के लिए के स्टेप आगे उठाएगा खुदावन उसे जुम्मेदारी देगा फिर चाहे उसके सगे भाई ही क्यों नहों खुदावन एक लाम में लेका है वोने का है कुछ एक येशु मसी एक सबाह में बैटकर बचार कर रहे थे घर में वही मेरे भाई और मेरी बैने है येशु मसी ने वो जम्मेदारी अपने सगे भाईयों को नहीं दिये है येशु मसी ने वो जम्मेदारी यहुना को इसी लिए दिये है क्योंकि वो उसकी मनकासा है और वो मनकासा क्यों है क्योंकि वो येशु को समझता है और उसके महान दुख में उसके साथ खड़ा है येशू की बिशम परस्ति में उसके साथ खड़ा है और येशु के लिए अवेलिबिल है मैं तो वहाँ पर यहुना नहीं नहीं का प्रभू क्या कह रहा है अपने भाई से कह दे उससे कह दे कजिन ही तो है मैं तो यहुना कौन है यहुना येशु मसी का कजिन ब्रदर है वो सलोमी का बेटा है लेकिन उसके बाद भी उसने जो जुम्मेदारी उसे दी गई उसने ट्रांसफर नहीं करी उसने ये नहीं कहा कि अरे तेरे भाई बुरा मान जाएंगे अगर मैं इसको लेके चला जाओंगा तो मैं तो कई बार निश्य तौर्ब मैं परमिश्वर कई सारी जुम्मेदारियां मेरे आपके कंदे पर देता है कई काम परमिश्वर इस संसार के कलीसिया के और परवार के मेरे आपके कंदे पर देता है लेकिन मैं और आप क्या कहते है प्रभू मुझे अभी बहुत काम है प्रभू अभी मेरे को ये काम है अभी मैं समय नहीं दे सकता रिटायर हो जाँगा उसके बाद 100% मैं पूरा समय खुदावन के बवन में दूँगा रिटायर हो जाँगा उसके बाद डेफिनेटली मैं परमिश्वर के वचन को परचार किया करूँगा और मैं और आप रिटायरमेंट का दिजार करते हैं आज भी एक भाई से मरी मुराकात हुई मुस्युख भले पाईसाब मैं इससाल रिटायर हो रहा हूँ और मैं सोच रहा हूँ अब मैं सिर्फ पभू के सुसमाचाँ पचार को प्षार को फैलाय करूँगा और मैं अब सिवकाई के काम में लगूंगा पूरी जिन्दगी क्या कर रहे थे मैं तो definitely मैं और आप आने वाले भविश्य की चिंता करते हैं आने वाले समय का अंज़ार करते हैं जब होगा तब मैं करूंगा अभी मुझे बहुत क्राम है अभी मुझे संसार एक बहुत जम्मेदारियां उठानी है लेकिन इस शित और बजान लेना आने वाले वक्त के बारे में और आने वाले समय के बारे में कोई नहीं जानता इसलिए जैसा हो सके जब हो सके जो कर सके खुदावन को बहुत बड़ा पैसा नहीं चाहिए मुझे और आपसे मैं तो डेफिलेटली अगर में और आप दसमाश खुदावन को देते है तो वो हमारा ग्रेटिट्यूट है हम अपने लिए दे रहे वो भी खुदावन को नहीं चाहिए खुदावी किलाम लगा एक विदवा इस तरी नहीं दो दमड़ी डाली खुदाव कहता है इन सब में सबसे बढ़कर पता है किसने दान दिया है जिसने विदवा ने दो दमड़ी डाली है वो मेरे आपके हिरदे को देखने वाला पर मेशवर है वो मेरी आपकी जिन्दगी को देखने वाला परमेश्वर है वो मेरी आपकी भावनाओं को देखने वाला परमेश्वर है मैई दो यह देखता है कि कौन अविलेबिल है कि मैं उससे जुम्मेदारी दूँ कि वो मेरे नाम को फैलाए संसार के अंदर मेरे काम को करे मैईदो यहुना अवेलिबिल था खुदाने इसलियों से जुम्मिदारी दी मैईदो निशित और परमेश्वर ने दो महान जातियों को एक कर दिया हुजाती जो कही न कही यहुना कलीसिया को दर्शारा है और मा मर्यम कही न कही परमेश्वर के येश्यमसी की माता अर्थात फरमेश्फर को रिप्रेजेंट कर रही है खुदा ने खुदाई किलाम में क्या लिखा है खुदाई कलाम लिखा है कि पवित्रात्मा मरियम की ओपर ठेरी तभी वो गरवती होगी वो जादू से गरवती नहीं हुगी जादू नहीं हुआ है कुआरी गर्वती हो गई गोई जादू से नहीं उसका नाम येश्यू रखना शाथ में फरिष्टे क्या कहते है यूसुफ से फरिष्टे यूसुफ से कहते है कि तो मर्यम को अपने घर लाने से मत ड़र चुकि जो कुछ उसके गर में है वो फवित्रातमा की ओर से है परमेश्वर की ओर से है तो कही न कई मरियम जो है वो किसको रेप्रेजेंट कर रही है परमेश्वर की आतमा को और येश्वा सीन उस कलवरी के क्रूज से इस वाणी को कहकर परमेश्वर की आत्मा को और यहुन्ना जो कलीश्या है उन दोनों को एक किया है अब तुम दोनों साथ चलो महीदो निश्यत तोर पे खुदावन चाहता है कि मैं और आप जो कलीश्या है वो अपने परमेश्वर के वजन उसकी सिक्षा, उसकी आग्या और उसकी विवस्था के अनुसार अपने जीवन को जीए है महीदो इसलिए खुदावी कलाम में लिका है महीदो इसलिए खुदावी कलाम में लिका है असमान जुए में नजतो विशवाश्यों का अविश्वाशियों के साथ कोई मेल नहीं इसलिए खुदावन येश्वमसी ने उस कलवरी के क्रूज से क्या का उसने उस कलवरी के क्रूज से अपनी विश्वाशी माता को अपने अविश्वाशी भाईयों से अलग कर दिया महीदों येश्व मसी ने अपनी मां से का सुनो अब तुमें अब विशवाशी मेरे भाई के साथ रहने की जरूत नहीं है अब तुम अपनी संगती किस के साथ पकड़ो विशवाशी के साथ जो विशवाशी है उसने दो विशवाशीयों को एक साथ जोड़ा और कहा अब जाओ मैईदों खुदावन देश मसी वीशवाशियों के साथ गुजारे खुदावन चाहता है और आप जादा से जादा समय है परमेश्वर के वचन को पढ़ने वाले परमेश्वर के वचन को मानने वाले और परमेश्वर के वचन पर चलने वालों के साथ बिताएं वह तो इसलिए खुदाई कलाम में लिखा है यहुना कोई और येश्व मसी का भाई कुछ इंटरफेयर करें इससे पहले खुदाई कलाम में लिखा है यहुना ने तुरंट मरियम को लिया और महा से चला गया तो कि येश्व जानता है अभी मुझे मेरे पिता की और जुम्च्ताई या ने भानी है यह जो जानता है कि मुझे अभी और पिताने जो मुझे जुम्च्डारी दी劍 है उन भविश्यवानियों को मुझे अभी और पूरा करना है महीदो निश्च तोर पे खुदावन आज की संदिया मुस्वर आपसे कहता है कि मैं और आप अपने मावाप के लिए कितने करतगे हैं मैंने और आपने मावाप के परती क्या जुम्मेदारी उठाई है खुदावन मुस्वर आपसे कहता है कि नजात आ चुकी है इस संसार के अंदर कि जो कोई उस पर विश्वाश करेगा वो हलाक न होगा बलके अरंत जीवन पाएगा हम अपने आपको चेक करें कही ऐसा तो नहीं है कि जैसे इनकी आँखें होते हुए भी यह देखते नहीं है और इनके कान होते हुए भी यह सुनते नहीं है मैं तो येश्वमसी के भाई मेरे साब से सबसे जादा येश्व के साथ रहे होंगे मर्यम के बाद क्योंकि तीस साल तक बाकी संसार के साथ येश्वमसी कितने समय तक रहा साड़े तीन साल और तीस साल तक वो किस के साथ रहा अपने परवार में तो जादा किसने सुना जादा किसने देखा भाईयों ने बहनों ने सब कुछ देखने के बाद भी सब कुछ समझने के बाद भी सब कुछ सुनने के बाद भी वो येशु पर विश्वाश न कर पाए महीदों कहीं ऐसा नहों कि मैं और आप भी जादा से जादा येशु के साथ रहे किसी की दो पिड़ी किसी की तीन पिड़ी किसी की चार पिड़ी किसी की साथ साल किसी की सतर साल उसके बाद भी मैं और आप बड़े तो हो रहे हैं येशु के साथ मैं और आप समय तो गुजार रहे हैं यशू के साथ लेकिन मैं और आप विशवाश नहीं कर पा रहे है निशित और बजान लेना अगर मैं और आप मात समय के साथ बड़े हो रहे हैं और अगर यशू पर विशवाश नहीं कर रहे हैं तो खुदावन मुझे और आपको भी रिजेक्ट कर देगा उस जुम्मेदारी को देने के लिए जो इस संसार में वो अपने बिशवाशियों को देना चाहता है महीद खुदावन ये शुमसीन ने रिजेक्ट कर दिया अपने भाईयों को बहले ही वो उसके साथ बड़े हुए बहले ही उसका ना सरनेम और उसका सरनेम एक जरसा होगा बहले ही लोगों को संसार को लगता होगा ये सब और सब एक ही मा के गर्व से जन्मे हैं लेकिन जब महान जुम्मेदारी देने की बात आई महीदो दुनिया की सबसे बड़ी जुम्मेदारी थी ये इश्यू के लिए दुनिया भी अपने पिता की जुम्मेदारी ने भाणा उसके लिए आत्मिक जुम्मेदारी थी और संसारिक जुम्मेदारी सबसे बड़ी क्या थी अपनी माता की जुम्मेदारी उठाना महीदू ये शुमसी ने अपने पता की जुम्मेदारी को नभाया और अपनी माता की जुम्मेदारी को भी उठाया और दोनों ही जुम्मेदारियों पर वो खरा ठहरा है मैं दो आज की संदिया खुदावन मुस्य और आप से पूछते हैं कि मैंने और आप ने उजमेदारियों को जो खुदावन ने मुझे और आप को दी थी मैंने और आप ने कितनी नभाई है मैंने और आप क्या परमेश्वर के वचन पर खरे ठहरे है येशु को जानने के बाद येशु को अनभव करने के बाद येशु को सुनने के बाद येशु को पढ़ने के बाद येशु को अनभव करते हुए बहुत सारी आशिशों को पाने के बाद क्या मैं और आप येशु के लिए प्राण देने तक विश्वास योग गें महीं तो हो सकता था उस समय जब लोग येशु को क्रूस पर चड़ा रहे हैं तो वो यहुन्ना को देखकर यहुन्ना पर भी अग्रिसिव हो सकते थे ये भी तो छेला था ये भी बहुत घूमता था येशु के साथ बहुत सारे नगेटिव विचार जो बाकी दस चेलों के मन में आए वो यहुन्ना के मन में भी आ सकते थे लेकिन ये येशु मसी ने उन तमाम नगेटिव विचारों को छोड़कर येशु को चुना महीं दुआना वाला समय निश्यत और बेजान लेना मसीयों के लिए बहुत अच्छा समय नहीं होगा आज में और आप मसी हुने पर गर्व का निभव करते हैं आज में और आप परमेश्वर से लेते हुए बड़े आनंदित होते हैं लेकिन आने वाले समय में परसतियां बदलेंगी येश्मसी की बविश्वाणियां क्या है येश्मसी की बविश्वाणियां है येश्मसी जब कुरोस को लेके जा रहे थे तो बहुत सारे इस्तरियां रो रहें थी पीट रहें थी चाती पीट रहें थी येश्मसी क्या कहत कुसे हैं अरे मेरे लिए मतरो मेरे को तो यह सह नहीं है तो मरना आए तो अपने बाल बच्चों के लिए रहो इसका मतलब आनेवाली जर्णेशन के लिए रहों क्योंकि आने वाला समय बहुत खराब है उस समय हाई करेंगी वो इस तरियां जिन्होंने अपने इस तनों से दूज पिलाया हो वो अपने गर्वों को कोशेंगी हाई ये गर्व क्यों जने वो कहेंगी कि ये पहाल हम पर गिर पड़े बहुत सारी ऐसी विशम परसिती है मनुश्य के जीवन में आएंगी और ये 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 मसी ने जो इन तमाम बातों को अपने कलाम में मेरो आपके सामने झाहर किया है तो इसलिए मенम और आप अपने आपको अभी से तैयार करें उस विशम परसिती में क्पड़े रहने के लिए उस विशम परसिती में और आने वाले संकट में येशु के साथ विशवाश योग्य होने के लिए निशित तोर पर खुदाई किलाम में लिखा है येशु कहते हैं जो कोई संसार में मेरे लिए अपने मावाप को छोड़ेगा मावाप को छोड़ने का मतलब ये नहीं है क्या सही मावाप जो हम तुमें नहीं जानते मावाप को छोड़ने का मतलब जब चैन करने का अवसर हो संसारिक मावाप में और परमेश्वर में तम्योरा परमेश्वर को चैन करे कि अगर हमारे खुद के मावाप भी अगर हमें अविश्वाशी बनाने की कोशिश करें हमारे खुद के मावाप भी अगर हमें परमिश्वर के कलाम उसकी सिक्षा उसकी विवस्था और उसकी आग्याओं से दूर ले जाने की कोशिश करें तो हम क्या कहें सॉरी मैं दुनिया में सब छोड़ सकता हूँ सब छोड़ सकती हूँ लेकिन येश्यू को नहीं छोड़ सकता है येश्यू को नहीं छोड़ सकती मैं ये दोनिशे तोर पे जैसे येश्यू ने यहुन्ना को एक बड़ी जुम्मेदारी दी वैसे ये परमेश्वर मुझे और आपको भी एक बड़ी जुम्मिदारी देगा हललुया रात नम में अपने सर भुचुका है और दूआ बंगे आसमानों समीन के खलेक मालेक मारे शन्माले प्रहू परमेश्वर इबाफिर से खुदावन बड़ीयाद दर्दीन तार वक्ती के साथ आपके चरुणों में आते इस परवार इस नड़ी के लिए तेरा शुकर करते है अपने बदर गांटी के लिए खुदावन अपने भाई खेले बहन के लिए पताव सिर्वार के बच्चों के लिए ए परमेश्वर इस मंडली के लोग इस कलीशिया के लिए जितने ओनलाइन ओफ ले इन खुदावन अबादतों में सहवागी है शब के साथ रहे शब को आशीशित कर हम सब को खुदावन ऐसा आत्मा दे पिता कि हम विशम परसितियों में भी आपके लिए अविलिवल होने वार लोग बने है प्रभू हम संसारिक बातों को च्ट्याक कर तेरी और नहारने और त्यांग तेरी और ताकने वाले लोग बने है प्रभू हम आत्मिक रीती से खुदावन कलीशियाई रीती से वेवारिक रीती से खुदावन एक हो जाएं कि हमारे संबंद परमेश्वर के अजब बख्ष ते, जिस अपने को सुवाला को माफ करे, हमारे को सुवाला को माफ करे, अजमाईश मेरा पढ़नाते है, बोराईश शे बच्चा, क्योंकि बाहश शेहा है,